निमाड़ दंगों की आग में जल रहा है और इस वक्त हमारे साथ है मध्य प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर Narottam Mishra. सर, कितनी कार्रवाई हुई है, कितनी दुकानों, कितने मकानों को तोड़ा गया और कितने लोगों की गिरफ्तारी हुई है?
चौरानवे लोग अभी तक गिरफ्तार हो गए हैं। एसपी साहब की हालत पहले से बेहतर है, गोली लगी थी, टीआई साहब का सिर फटा था, वो भी बेहतर है। वो एक जो शुक्ला हमारा बच्चा था, कल तक वो वेंटिलेटर पर था, पर आज उसको भी आराम है। मैं समझता हूँ कि अभी कोई इस तरह की सूचना, जो घायल हुए थे उनकी सब स्थिति ठीक ठीक है। जो दंगाई थे, जो अतिक्रमणकारक थे, उन सब पर कार्रवाई लगातार चल रही है। कल भी चली थी, आज भी चलेगी।
सर, आपकी सरकार में कुछ Bulldozer मामा या बाबा बनने की होड़ लगी है क्या? क्योंकि लगातार घर ध्वस्त किए जा रहे हैं। अब आरोपी और अपराधी में फ़र्क तो होगा, ये काम तो कानून को करना है, अदालत को करना है या पुलिस प्रशासन ही कर लेगी।
नहीं, आरोपी अपराधी कहाँ से आ गए बात? जो सामने दिख रहा है इसमें आरोप कैसे कह रहे हो आप? जो विजुअल में पत्थर फेंकते दिख रहा है, जो फुटेज में पत्थर फेंकते दिख रहा है, उसको भी आरोपी कह रहे हो आप?
सर, उसको भी तो ड्यू प्रोसेस दिया जाएगा ना कानून का।
कैसे ड्यू प्रोसेस कानून का दे रहे हैं ना, उसको जेल भेज रहे हैं, वो कानून में जाएगा, पर जो अतिक्रमण होगा वो तो टूटेगा।
सर, पर घर में एक आरोपी नहीं है, उसके माँ बाप हैं, बाकी के लोग हैं, पूरा घर ढा दिया जा रहा है।
ये तो जिसको गोली मारी थी ना, उसके भी माँ बाप हैं, उसके भी बच्चे हैं। उस समय नहीं सोचा और उस समय नहीं बोला आप लोगों ने कुछ, जब पत्थर फेंके, गोली चली, तलवार चली।
सर, बिल्कुल सारी बातें हो रही
वहाँ नहीं, सारी बातें नहीं बोल रहे हैं आप, वहाँ खामोश थे। हम आपके नियमित दर्शक भी हैं ना।
नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन मुझे सिर्फ ये बता दीजिए सर कि घर जो टूट रहे हैं, क्या वो अवैध साबित हो गया है? क्या प्रशासन ने?
अवैध हैं साबित होने के बाद ही तोड़ रहे हैं। जो जो आए हैं उसमें परीक्षण हो रहा है, परीक्षण होने के बाद ही कार्रवाई हो रही है।